दोस्तों अपने देश में total 1026 total universities हैं जो काम करती हैं अपने हिंदुस्तान में जो admission लेती हैं, education प्रोवाइड करती हैं, अलग-अलग sectors में जहांसे आप शिक्षा प्राप्त कर सकते हो total 1026 में से 403 total private universities हैं जो हिंदुस्तान में चलती हैं जहांसे आप admission ले पाएंगे, ऐसी ही universities में नाम आता है राजिस्तान का, राजिस्तान जहां की second number पे total universities का अगर हम count करें हिंदुस्तान में जो private universities चलती हैं, वहीं पर एक university का नाम आता है जिसका नाम है भगवंत university, अजमेर म पास क्या-क्या approvals हैं, क्या-क्या courses हैं, उस पर तो हम एक वीडियो लेकर आएंगे, पर आज अपनी इस वीडियो में हम एक short review आपको देंगे, जिसे हम बताएंगे university के कुछ approvals के बारे में, university कब established होई, university के अंदर क्या-क्या courses चलते हैं, और भी बहुत सारी बाते आज colleges, उनके courses को explore and review करते हैं, और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं, दोस्तो हाला की universities कई हैं, राजिस्तान में भी बहुत सारी universities हैं, राजिस्तान में इसे एक university का नाम आता है, भगवंत university का, टोटल अगर हम बात करें, टोटल private universities जो चलती हैं, राजिस्ता university है, जो की दोस्ता से काम कर रही है, साथ ही इस university की location की हम बात करें, अजमेर में university चलती है, सीकर रोड पर ये university है, साथ ही university ने जो अपना website पर एक graph दिया है, जिसमें ये बोलते हैं इस university में, टोटल 250 foreign students पढ़ते हैं, टोटल जो teachers हैं इस university के अंदर, वो 150 total इनकी strength है, अभ जो अपडेट दिखा रहा है उसके उपर, और टोटल 25 से ज़्यादा कुछ courses हैं इस university के पास, साथ ही university के अंदर, एक अच्छी बात मैं आपको बता चाहूंगा, नेड की list university ने अपनी website पर ही update की हुई है, मैंने आपको बताया था, नेड क्या है, नेड जो होता है, एक national academy deposit इसकंदर के आपका record update होता है, कि इसी university ने आपका course करवाया था, दोस्तों मैं आपको बता दूँ, किसी भी university में admission लेने से पहले, एक बार नहीं, कई बार university को अच्छे से परक लेना चाहिए, university को visit जरूर करना चाहिए, university के पास क्या-क्या faculties है, कैसी कैसी faculties है, किस तरह से वो classes provide करते हैं, कैसा university का atmosphere है, canteen कैसी है, बहुत कुछ आपको देखना पड़ता है, placements भी देखने पड़ते हैं, हम नहीं कहते हैं, आप university में जाके admission लेजिए, बट इस university में admission लेने से पहले visit जरूर करें, काफी students complain करते हैं, अलग-लग चीजों को लेकर, बट आपकी हमारे पास एक query आई थी, हम university को review करें, short review हम दे रहे हैं, आज अपने इस वीडियो में, admissions की बात करें, admission का भी university ने graph डाला है, जिसमें जो जो faculties university के पास है, कोर्स चलाने की, वो सब university करवाती है, जादा कुछ खार्स courses तो university के पास नहीं है, बट जैसा मैंने आपको हमेशा बताय है, जो भी कोई university, UGC recognized है, वो university सभी तरहे courses, diploma या certificate courses, UGPG courses, साथ मही PhD में भी admission university ले सकती है, आप जब UGC पर जाते हो, UGC.ac.in पर, तो यहाँ पर यह university आपको third number पर देखने को मिलती है, जैसा मैंने आपको हमेशा से बताया है, यह कोई ranking नहीं, alphabetically जो list बनती है, उसके अ इस university के बारे में, आप क्या जानना चाते हैं, किन courses को जानना चाते हैं, क्या क्या approvals हैं, इस university के पास आप वो जानना चाते हैं, या university का previously जो history रही है, वो क्या है, जिस तरह सभी universities अपनी website पर एक notice लगा देते हैं, कि जतने भी fraudsters हैं, उनसे बचके रहें, या fake mark sheets के जहांस है, कि universities एक notice लगा देती हैं, किसी भी तरह के legal action से बचने के लिए, वही इस university ने भी यहां पर एक notice लगाया हुआ है, दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूँ, कि university अलग अलग तरह के scams में बहुत सारी private universities आती रहती हैं, कुछ ना कुछ allegations चलते ही रहते हैं, पर university अगर मा आने होगी और आपने admission लिया, तो आपको कोई problem होगी नहीं, future में कोई problem हो भी जाए, और आप real तरीके से university के enrolled student है, आपने वाँ रहकर पढ़ाई की है, कोई भी मिलावट किसी तरह की नहीं है, तो आपको कोई भी problem कभी नहीं आएगी, आप अगर genuine student होते हैं किसी university के, तो आप अपने fight को आगे तक लड़ सकते हैं और आप जीतेंगे, आपको कभी किसी तरह की problem नहीं आएगी, कोई भी किसी तरह के सवाल हैं भगवंत university को लेकर, या आप कोई भी update वीडियो चाते हैं, या आप चाते हम course को explore करें, या university का approval को, या और भी कई सारी चीज़े हो सकत और अच्छा लगे आज का वीडियो, हमारे वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा अपने दोस्तों परिजन परिवार में शेयर करें, और साथ ही चैनल को सबस्काइब करना बिलकुल ना भूले, साथ में लगवाल हैं जरूर दबा दें, तकि इसी तरह की educational वीडियो हम आपक के लेकर आज सके सबसे पहले, बहुत बश्यूर के दोसे ने वाद, हमारी इस वीडियो के साथ बरे रहने के लिए